सुप्रभात बच्चों, कक्षा चौथी, विषय हिंदी, उपविषय पाठ दस, हवा चली, कविता। पुस्तक का नाम नई gulmohar Hindi pathya pustak, व्याख्यान दो। बच्चों, आज हम व्याख्यान दो में कविता को पढ़ेंगे। कविता में आए कठिन शब्द, शब्दार्थ, प्रश्न उत्तर व भाषा ज्ञान के बारे में जानेंगे। अभी यहाँ अभी वहाँ, रुकी कहाँ गई कहाँ, नगर नगर गली गली, हवा चली हवा चली। इसे उठा उसे पटक, यहाँ अटक वहाँ मटक, इसे सटक उसे गटक, कभी कहाँ गई भटक। मचा अजीब खलबली, हवा चली हवा चली। पहाड़ को बुहारती, बहार को संवारती, गुबार को पुकारती, बुखार को उतारती। हुई उड़न छू मन चली, हवा चली हवा चली। कभी खड़ी कभी पड़ी, कभी रही कभी अड़ी, मचान छान झोंपड़ी, धमाल धमा चौकड़ी। कहीं बुरी कहीं भली, हवा चली हवा चली। अगर कहीं गई बिफर, हिला दिए किले शिखर, महल हुए तितर बितर, कभी इधर कभी उधर। नीडर चपल उतावली, हवा चली हवा चली। बच्चों, अब हम कविता में आए कठिन शब्दों को जानेंगे। कठिन शब्द नंबर एक बुहारती, नंबर दो रुकी, नंबर तीन संवारती, नंबर चार उड़न छू, नंबर पाँच झोंपड़ी, नंबर छः चौकड़ी, नंबर सात नीडर, नंबर आठ शिखर। एक बार पुनः दोहराते हैं। नंबर एक बुहारती, नंबर दो, रुकी। नंबर तीन, संवारती। नंबर चार, उड़नछू। नंबर पाँच, झोंपड़ी। नंबर छः, चौकड़ी। नंबर सात, नीडर। नंबर आठ, शिखर। शब्द अर्थ। नंबर एक, सटकना। इसका अर्थ है खिसकना। नंबर दो, खलबली। इसका अर्थ है हलचल। नंबर तीन, बुहारना। इसका अर्थ है साफ करना। नंबर चार, संवारना। इसका अर्थ है सुंदर बनाना। नंबर पाँच, मनचली। इसका अर्थ है मनमौजी। नंबर छः, धमा चौकड़ी। इसका अर्थ है उछल कूद। नंबर सात, बिफरना। इसका अर्थ है नाराज होना। नंबर आठ, तितर बितर। इसका अर्थ है इधर उधर। नंबर नौ, चपल। इसका अर्थ है चंचल। शब्दार्थ को एक बार पुनः दोहराते हैं। नंबर एक, सटकना। इसका अर्थ है खिसकना। नंबर दो, खलबली। इसका अर्थ है हलचल। नंबर तीन, बुहारना। इसका अर्थ है साफ करना। नंबर चार, संवारना। इसका अर्थ है सुंदर बनाना। नंबर पाँच, मनचली। इसका अर्थ है मनमौजी। नंबर छः, धमा चौकड़ी। इसका अर्थ है उछल कूद। नंबर सात, बिफरना। इसका अर्थ है नाराज होना। नंबर आठ, तितर बितर। इसका अर्थ है इधर उधर। नंबर नौ, चपल। इसका अर्थ है चंचल। मौखिक प्रश्न। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न क, प्रस्तुत कविता के रचयिता का नाम बताइए। उत्तर है, प्रस्तुत कविता के रचयिता का नाम श्री योगेंद्र दत्त है।
प्रश्न ख, हवा किसको बुहारती है? उत्तर है, हवा पहाड़ को बुहारती है। नंबर एक, सही उत्तर के सामने सही लगाइए। क, कविता के आधार पर हवा में क्या नहीं है? नंबर एक, चंचलता। नंबर स्थिरता। नंबर तीन, अस्थिरता। सही विकल्प दो है स्थिरता। ख, हवा किसको पुकारती है? नंबर एक, गुबार को। नंबर दो, बाहर को। नंबर तीन, पहाड़ को। सही विकल्प एक है गुबार को। ग, हवा कुछ देर के लिए कहीं भटक जाती है, यानी उसकी मात्रा कम हो जाती है तो क्या होता है? नंबर एक, प्रसन्नता होती है। नंबर दो, खलबली मच जाती है। नंबर तीन, ढूँढने लगते हैं। सही विकल्प दो है, खलबली मच जाती है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क, हवा कहीं बुरी कहीं भली से कवि क्या कहना चाहता है? उत्तर है, जब हवा विकराल रूप धारण कर लेती है तब सबकी नज़रों में बुरी बन जाती है और जब शांति से धीरे चलती है तब सबको आनंद से भर देती है, सबको भली प्रतीत होती है। एक बार पुनः देखिए। हवा कहीं बुरी कहीं भली से कवि क्या कहना चाहता है? उत्तर है, जब हवा विकराल रूप धारण कर लेती है तब सबकी नज़रों में बुरी बन जाती है और जब शांति से धीरे चलती है तब सबको आनंद से भर देती है, सबको भली प्रतीत होती है। ख, हवा नाराज़ हो जाती है तो क्या करती है? उत्तर है, जब हवा नाराज़ हो जाती है तब किले, शिखर तथा महलों को तितर बितर कर देती है। एक बार पुनः देखेंगे। हवा हवा नाराज़ हो जाती है तो क्या करती है? उत्तर है, जब हवा नाराज़ हो जाती है तब किले, शिखर तथा महलों को तितर बितर कर देती है। भाषा ज्ञान। नंबर एक, दिए गए शब्दों के तीन तीन पर्यायवाची शब्द लिखिए। क, हवा। हवा के पर्यायवाची शब्द हैं पवन, वायु, समीर। पवन, वायु, समीर। ख, पहाड़। पहाड़ के पर्यायवाची शब्द हैं शैल, गिरी, अचल। शैल, गिरी, अचल। नंबर दो, तुक वाले शब्द लिखिए। तुक वाले शब्द वे शब्द होते हैं बच्चों जिनकी एक जैसी आवाज़ सुन, सुनने को मिलती है, जैसे गली चली, ख उतारती पुकारती, ग पड़ी अड़ी, घ बिफर शिखर, ङ उधर इधर, च झोपड़ी खोपड़ी, छ भटक अटक, ज बुहारती संवारती। नंबर तीन, उदाहरण के अनुसार नीचे दिए गए शब्दों के सामने उचित क्रिया शब्द लिखकर वाक्य पूरे कीजिए। उदाहरण, हवा चलती है। तो बच्चों यहाँ पर चलती है क्रिया है, इससे वाक्य पूर्ण हुआ है। इस प्रकार हमें वाक्य पूरे करने हैं।
क, हवाई जहाज़ उड़ता है। ख, चिड़िया फुदकती है। ग, नाव तैरती है। घ, सांप रेंगता है। ङ, फूल खिलता है। च, गाड़ी चलती है। नंबर चार, वर्ण विच्छेद कीजिए। बच्चों, जब हम किसी शब्द के टुकड़े करके लिखते हैं तो वह वर्ण विच्छेद कहलाता है। जैसे यहाँ पर देखिए, क रुकी, र जमा उ रू बन गया और की क जमा ई की बन गया। लेकिन जो व्यंजन है उनके नीचे बच्चों हलंत लगा हुआ है, हम वहाँ पर हलंत लगाएँगे क्योंकि वो स्वर उनके साथ जुड़े होते हैं तभी वो पूर्ण होते हैं। ख अजीब, अ जमा ज जमा ई जमा ब जमा अ, अजीब। ग संवारती, स जमा अ जमा व जमा आ जमा र जमा अ जमा त जमा ई, संवारती। घ उतावला, उ जमा त जमा आ जमा व जमा अ जमा ल जमा आ, उतावला। पाठ दस, हवा चली Kavita, व्याख्यान एक, गृह कार्य का हल इस प्रकार है। कठिन शब्द। नंबर एक, बुहारती। नंबर दो, रुकी। नंबर तीन, संवारती। नंबर चार, उड़न छू। नंबर पाँच, झोपड़ी। नंबर छः, चौकड़ी। नंबर सात, नीडर। नंबर आठ, शिखर। शब्द अर्थ। नंबर एक, सटकना, इसका अर्थ है खिसकना। नंबर दो, खलबली, इसका अर्थ है हलचल। नंबर तीन, बुहारना, इसका अर्थ है साफ करना। नंबर चार, संवारना, इसका अर्थ है सुंदर बनाना।
नंबर पाँच, मनचली, इसका अर्थ है मनमौजी। नंबर छः, धमा चौकड़ी, इसका अर्थ है उछल कूद। नंबर सात, बिफरना, इसका अर्थ है नाराज़ होना। नंबर आठ, तितर बितर, इसका अर्थ है इधर उधर। नंबर नौ, चपल, इसका अर्थ है चंचल। पाठ दस, हवा chali kavita, व्याख्यान दो, गृह कार्य। बच्चों, आज आपका गृह कार्य है निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को अपने शब्दों में लिखो। बच्चों, जो काव्य की पंक्तियाँ आपको दी गई हैं उनको आपको अपने शब्दों में लिखना है। इसे उठा उसे पटक, यहाँ अटक वहाँ मटक, इसे सटक उसे गटक, कभी कहीं गई भटक, मचा अजीब खलबली, हवा चली हवा चली। बच्चों, ये जो पंक्तियाँ दी गई हैं इनको अपने शब्दों में लिखोगे और अपनी कॉपी में सुंदर लेख में लिखोगे। धन्यवाद।